गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmers की तरफ से। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था डेटाबेस के बारे में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले डेटाबेस सिस्टम की। लेकिन वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं था, वो सिर्फ डेटाबेस था। और एक तरह से अगर कहें तो वो डेटाबेस भी नहीं था, बल्कि वो स्टार्टिंग मेमोरी यूनिट था, मेमोरी कंसेप्ट था, जिसकी वजह से डेटा स्टोर रखा जाता था, जिसे बोला जाता था file system. अगर आपको DBMS अच्छे से समझना है तो आपको ये समझना होगा कि सबसे पहला डेटाबेस कौन सा था, उसमें क्या कमियां थी, वो कैसे काम करता था। तो अभी मौजूदा जो DBMS चल रहे हैं आप उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो अगर हम शुरुआत करें, ये एक डायग्राम मैंने यहाँ बना रखा है, ये एक सीडी का डायग्राम है। स्टार्टिंग में 1960 में जब कंप्यूटर्स बनाए गए थे उनमें मेमोरी डाली गई थी, तो उस समय सीडियाँ वाकई में इतनी ही साइज़ की आती थी, लेकिन उनकी कैपेसिटी बहुत कम थी। इतनी बड़ी सीडी सिर्फ 10 या 15 या 20 एमबी की होगी। फिर बाद में सीडी की साइज़ छोटी होती गई, फ्लॉपी ड्राइव्स भी आ गई, पर तब भी उनकी स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी कम थी। सो, हम बात करते हैं स्टार्टिंग सीडीज़ की। इनके अंदर कंप्यूटर अपना डेटा स्टोर करके रखता था, अपनी मेमोरी सेव रखता था। तो ये एक सीडी है। अब सीडी नॉर्मल वे में तो हमें प्लेन दिखती है बिल्कुल एक ही कलर की, बट हकीकत में उसके अंदर ट्रैक और सेक्टर बने होते हैं जिन्हें कंप्यूटर खुद डिसाइड करता है, वो कंप्यूटर ही समझ सकता है उस कंसेप्ट को। यहाँ पे ये जो सर्कल्स बने हुए हैं, यहाँ दो ब्लॉक्स में मैंने नहीं बनाया, पर सर्कल पूरा बनता है इस तरह से। तो ये जो सर्कल्स बने हुए हैं ये सर्कल कहलाते हैं ट्रैक। उसके बाद में सीडी को कुछ हिस्सों में बांट दिया जाता है। तो यहाँ पे ये जो इस ट्रैक का जो हिस्सा है, जैसे ये वाला हिस्सा है तो ये एक सेक्टर है, ये दूसरा सेक्टर है, ये तीसरा सेक्टर है, ये चौथा सेक्टर, इस तरह से। यानी कि ये पूरा एक सर्कल एक ट्रैक है, दूसरा सर्कल दूसरा ट्रैक है, तीसरा ट्रैक सर्कल तीसरा ट्रैक है, और ये जो इनके हिस्से हैं ये कहलाते हैं सेक्टर्स। कंप्यूटर अपना सारा डेटा इन सेक्टर्स के अंदर जाकर के ही सेव करता है। अब file system में होता क्या था, मैंने कंप्यूटर में कोई भी इंफॉर्मेशन डाली सेव करने के लिए, कंप्यूटर उसे अपनी जो है जो अपने बाइनरी लैंग्वेज है जीरो वन इसमें कन्वर्ट करता है। यहाँ पे उसने लैंग्वेज को कन्वर्ट किया। अब कंप्यूटर उस डेटा को सेव करना शुरू करेगा file system के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे अगर आप एक नोटिस करेंगे तो पूरी फाइल कहीं एक जगह जाके सेव नहीं हो रही है। कंप्यूटर को जहाँ मेमोरी में जगह मिल रही है वहाँ वहाँ वैसे वैसे पार्ट्स करके वो सेव कर रहा है। और हकीकत में कंप्यूटर पूरी फाइल को कभी भी एक ही जगह सेव नहीं करता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे बात करें वन जीरो इसने यहाँ डाल दिया, फिर उसके बाद में बात करें जीरो वन यहाँ डाल दिया, अगेन दूसरा जीरो वन यहाँ डाल दिया, फिर डबल जीरो जो है यहाँ डाल दिए, ट्रिपल वन यहाँ डाल दिया, ये जो जीरो है वहाँ डाल दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि कंप्यूटर को जहाँ जगह मिलती है वो मेमोरी में अपना डेटा जो है प्लॉट करता जाता है, सेव करता जाता है। तो जब हम उस डेटा को एक ही फेज में देखते हैं, एक ही साथ पूरा देखते हैं, तो हम उसे फाइल बोलते हैं। कंप्यूटर के लिए वो सिर्फ एक डेटा बंच है, हमारे लिए वो फाइल है। तो ये कहलाता था file system, यानी अपने डेटा को कंप्यूटर में स्टोर करना एक फाइल के रूप में। लेकिन प्रॉब्लम ये होती थी कि इन फाइल्स की फिक्स कैपेसिटी होती थी, जिस वजह से जैसे इसकी कैपेसिटी पूरी ऑटोमेटिक दूसरी फाइल बन जाती थी। एग्जाम्पल अगर मैं दूं, अगर मुझे आपकी इन्फॉर्मेशन सेव करनी है, मैंने एक फाइल बनाई, उसमें आपका नेम और एज डाला, पर चूंकि कैपेसिटी बहुत कम है तो नेम और एज डालने में ही फाइल की कैपेसिटी फुल हो गई, तो मुझे दूसरी फाइल बनानी पड़ी जिसमें मैंने आपका एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाली। तीसरी फाइल बनाई जिसमें मैंने आपकी जॉब डिटेल्स डाली। इन तीनों फाइल्स को मैंने नाम दे दिया F one, F two, F three. ये तीन फाइल्स हैं, ये तीनों मेमोरी में अलग अलग जगह सेव है। अब चूंकि अलग अलग जगह सेव है तो मुझे जब भी इन्हें वापस ये इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो मेरे पास तीनों के एड्रेस होने चाहिए। तो इसके लिए मैंने एक इंडेक्स फाइल बनाई जहाँ पे इन तीनों फाइलों के एड्रेस थे। अब ये एड्रेस पहले नंबर्स की फॉर्म में चलते थे, बाद में नाम की फॉर्म में, यानी कि सिंपल सा फाइल का नाम हमें पता होना चाहिए था। स्टार्टिंग में ये नंबर्स के फॉर्मेट में होते थे 1.2.3 इस तरह से, एंड then बाद में जो है ये नाम के कंसेप्ट पे चलने लग गए। तो हमें क्या करना पड़ता था कि पहले तो फाइल्स बनाई, फिर उनकी एक अलग से इंडेक्स फाइल बनाई, वो और अलग से सेव है। इस तरह से एक सिंगल ऑब्जेक्ट का डेटा भी मल्टीपल फाइल्स में कन्वर्ट होकर के सेव होता था और उन फाइल के लिए अलग से इंडेक्स बनानी पड़ती थी। और यही सब नहीं, अगर हम इसके आगे की बात करें, थोड़ा सा अगर आगे की बात करें तो ये तो फाइल कंसेप्ट हुआ। इन फाइल्स को बनाने के लिए, इन्हें एक्सेस करने के लिए, इनमें कुछ भी चेंज करने के लिए या इनकी इंडेक्स फाइल क्रिएट करने के लिए या इनको ओपन करने के लिए कुछ भी हमें कमांड्स सीखने होते थे। ओपन, क्लोज, रन, सर्च, ये कुछ बेसिक कमांड्स थे। आज के टाइम में कमांड्स काफ़ी इजी लगता है। कमांड प्रॉम्प्ट हमारे सिस्टम में अवेलेबल था, आप चाहे तो रन कमांड में जाकर के कमांड प्रॉम्प्ट अगर या सी एम डी रन करेंगे तो एक ब्लैक कलर की विंडो खुलती है, वो कमांड प्रॉम्प्ट कहलाता है। पहले के टाइम पे कंप्यूटर ऐसे ही दिखते थे, तब हम कमांड्स डाल करके फाइल्स क्रिएट करते थे या उन डेटा को एक्सेस कर सकते थे। तो, तो सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक था वो था ये बहुत कॉम्प्लेक्स होते थे बनाने में, और आम आदमी के तो बस की ही बात नहीं होती थी, केवल प्रोग्रामर्स ही जो है जो file system को एक्सेस कर सकते थे। तो अगर इसको मैं शॉर्ट में रिवाइज करूँ, कंप्यूटर अपने डेटा को मेमोरी में सेव करता है, ट्रैक और सेक्टर में। जितना भी डेटा हम कंप्यूटर को देते सेव करने के लिए वो उन्हें छोटी छोटी फाइल्स में बदल देता था, उन फाइल्स के भी डेटा को वापस छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ के जहाँ मेमोरी होती थी वहाँ डाल देता था। फिक्स कैपेसिटी होने की वजह से एक नॉर्मल साइज़ का डेटा भी अगर मैं 10 एम बी की बात करूँ तो वो एक एक दो दो एम बी की मल्टीपल फाइल्स में बन के सेव होता था। तो उन सब फाइल्स का एड्रेस होल्ड करके एक इंडेक्स फाइल बनाई जाती थी। इस तरह से वो इंडेक्स फाइल का भी डेटा अलग से होता था। अब यहाँ पे अगर हम इंडेक्स फाइल का एड्रेस ही भूल गए तो पीछे की सारी फाइल्स का डेटा हमारे किसी काम का नहीं है, तो हमें फिर से नए डेटा डालने पड़ेंगे, फिर से इंडेक्स फाइल बनाना पड़ेगा। अब इसका एक और दूसरा ड्रॉबैक क्या था, ये तो खाली आपकी इन्फॉर्मेशन है, अगर मुझे आपके फ्रेंड की इन्फॉर्मेशन भी डालनी हो तो मैं क्या करूँगा, एज इट इज़ इस तरह से फाइल्स में उनका डेटा डालूंगा, उनकी इंडेक्स फाइल बनाऊंगा, वो भी सेव हो गई। अब आपकी इंडेक्स फाइल और आपके फ्रेंड की इंडेक्स फाइल के लिए भी एक इंडेक्स फाइल बनाऊंगा और उसे अलग से स्टोर करूंगा। अब आप सोचिए, इंडेक्स फाइल के ऊपर इंडेक्स फाइल, फिर उसके ऊपर फाइल्स, कितनी फाइल्स बन रही है, तो file system यहाँ ड्रॉबैक करता था। अगर वापस file system के पास एक और ड्रॉबैक की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये था कि ये जो सारा डेटा आपस में इंटरलिंक कभी नहीं होता था, अलग अलग फाइल्स होती थी, तो इस वजह से डेटा को एक्सेस करने में भी समस्या आती थी।
और एक और चीज़, ये सारी File System नेविगेशन या नेटवर्क मॉडल पे वर्क करते थे। अब नेविगेशन या नेटवर्क मॉडल क्या होता है, बहुत सिंपल सा है। नेविगेशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए हमारे पास उसका एड्रेस होना चाहिए, तो हम रास्ता ढूंढते हुए चले जाते हैं। तो ये देखिए नेविगेशन कंसेप्ट ही कहलाता है। हमारे पास में इस फाइल का एड्रेस कहाँ से आएगा, इंडेक्स फाइल पहले हम एक्सेस करेंगे, वहाँ से हमें एफ थ्री फाइल का एड्रेस मिलेगा, तो हम नेविगेट करते हुए वहाँ चलेगा। यानी सबसे पहले हम यहाँ आए, यहाँ से नेविगेट करते हुए हम यहाँ आए, देन यहाँ से हम नेविगेट करते हुए इस तरह। तो ये नेविगेशन मॉडल कहलाता था और नेटवर्क मॉडल भी बोलते थे। हालांकि उस समय इंटरनेट मौजूद नहीं था, तो क्या होता था कि डेटा को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता था, ठीक है। एंड इंटरनेट के आने के बाद में भी कुछ समय तक File System ही चलता रहा। तो होता क्या था कि ये फाइलें इंटरनेट के जरिए दूसरे सिस्टम पे वापस पूरी तरह से कॉपी करी जाती थी, तो मल्टीपल फाइलें अलग अलग जगह बार बार बन रही होती थी, इसलिए इसे नेटवर्क मॉडल भी बोला जाता था और नेविगेशन मॉडल भी बोला जाता था। तो ये है बेसिक चीज़ें File System के बारे में। अब हम बात करेंगे इसके Advantages और Disadvantages के बारे में। तो अब अगर बात करें File System के Advantages और डिसएडवांटेज की, इसके एडवांटेज दो ही थे। पहली चीज़, अपने आप का सबसे पहला File System या डेटाबेस था, तो कोई चॉइस ही नहीं थी। लेकिन हाँ, एक ऑप्शन था कि फाइल डेटा स्टोर कर सकता है, ये एडवांटेज था। दूसरा एडवांटेज जो वाकई में बहुत ही अच्छा था, चूँकि यहाँ पे मल्टीपल फाइल्स बन जाती थी, तो किसी एक फाइल में वायरस लग भी गया तो वो भी बाकी सारी फाइल्स करप्ट नहीं होती थी, क्योंकि वो सब आपस में इंटरलिंक कभी होती ही नहीं थी। ये सबसे बड़ा एडवांटेज था File System का। लेकिन अब बात करते हैं Disadvantages की। ये तो मैंने लिस्ट बनाई है, यहाँ तो और भी Disadvantages है। सबसे पहला फिक्स कैपेसिटी, फाइल ब्लॉक की कैपेसिटी फिक्स होती है, कैपेसिटी से ऊपर जाती है दूसरी फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी। Okay, second multiple files, fix capacity की वजह से मल्टीपल फाइल्स बनानी पड़ जाती है, फिर मल्टीपल फाइल्स के लिए इंडेक्स बनाओ, फिर उन इंडेक्स फाइल्स के लिए अलग से इंडेक्स बनाओ। आप खुद सोचिए कितनी फाइल्स बनानी पड़ेंगी। उसके बाद में बात करते हैं कॉपीज़ की। अब कॉपीज़ क्यों, एक भी इंडेक्स फाइल लॉस्ट हो गई, उससे रिलेटेड सारी फाइलें वेस्टेज, अगेन फिर से सब शुरू करो, सारी फाइल से वापस बनाओ, फिर से इंडेक्स फाइल बनाओ, तो ये कॉपीज़ बनने लग गई। मेमोरी बिना वजह भर रही है, जहाँ पे इतनी बड़ी सीडी खुद डेढ़ दस एम बी की है, उसमें आप सोचो आपको मल्टीपल फाइल्स करके मेमोरी वेस्ट करना पड़े तो उसका सेंस क्या निकल जाता है। अब बात करते हैं कॉम्प्लेक्सिटी की। स्ट्रक्चर काफ़ी कॉम्प्लेक्स हम देख चुके हैं, हमें इतना कॉम्प्लेक्सिटी फेस नहीं करना पड़ता, लेकिन आप सोचो खुद कमांड सीखने हैं, खुद प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखनी है, देन फाइल्स का ध्यान रखना, इंडेक्स का क्रिएशन करना, बहुत कॉम्प्लेक्स था। मतलब जो खुद File System यूज़ करते थे वो खुद इतने फ्रस्ट्रेट हुए थे कि उन्होंने DBMS डिस्कवर कर लिया। आफ्टर डेट अपडेट और न्यू फाइल, आप किसी भी फाइल में कुछ भी अपडेटेशन करो तो पहली फाइल तो सेव है, एज इट इज़ सही है, आपने जो अपडेट किया उसकी वजह से दूसरी फाइल बन जाएगी। अब इसका मतलब समझे आप, आपने आपके नाम में एक छोटा सा स्पेलिंग चेंज कर लिया तो पहले वाली फाइल तो है ही है, यहाँ पे नई फाइल और बन गई। अब उस फाइल के लिए अलग से वापस इंडेक्स डालो और उस इंडेक्स के साथ पुरानी फाइल्स को वापस लिंक करो, यानी कि पूरा सेटअप ही कॉपी हो गया है। तो एक सिंगल कैरेक्टर अपडेट करने में भी इतना इशू होता था।
अब बात करते हैं हम मेमोरी वेस्टेज की। ऑब्वियस ही बात है, जब बार बार फाइल्स बन रही है और उनके लिंक हटने पे या किसी भी रीजन की वजह से अपडेट या मॉडिफाई की वजह से फिर से नई फाइल्स बनानी पड़ी, मेमोरी बहुत वेस्ट होती थी File System में। एंड प्रोग्रामिंग नॉलेज, जैसा मैंने कहा हमें प्रोग्रामिंग नॉलेज सीखना पड़ता था। इवन बेसिक कमांड भी सीखे हैं, जैसे अगर आप लोगों ने कुछ लोगों ने डोस प्रॉम्प्ट देखा होगा, ब्लैक कलर की विंडो आज भी शो होती है, आप चाहे तो डोस प्रॉम्प्ट रन करके देख सकते हैं, या कमांड प्रॉम्प्ट, वहाँ कमांड डालने होते थे, ओपन देन फाइल का नेम, क्लोज फाइल का नेम, रन, गो टू, इस तरह से कमांड सीखने पड़ते थे। तो File System शुरुआती डेटाबेस के लिए अच्छा था, बट ये बहुत ही सारी प्रॉब्लम्स के साथ जुड़ा हुआ था। इसीलिए File System से निजात पाने के लिए एक तरह से धीरे धीरे DBMS का कंसेप्ट प्रोग्रामर्स के माइंड में आया और उन्होंने डेटाबेस को क्रिएट करना शुरू किया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको File System पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि File System और DBMS के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या आया था और DBMS कैसे जो है इवोल्यूट हुआ था। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आप इसी तरह के और वीडियो देखना चाह रहे हैं। अगर आप किसी भी तरह का कोई भी सुधार, कोई भी चेंज, कोई भी फीडबैक देना चाहते हैं या कोई भी चीज़ डिटेल में जानना चाहते हैं, कोई भी आपकी क्वेरी है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमसे जुड़े रहिए। एक और चीज़, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के अंदर मौजूद सारे कंटेंट के नोट्स अवेलेबल है, आप वहाँ से उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Crazy Programmers की तरफ से गुड बाय।